Hello guys, N C B से आया है एक बड़ा update. नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो ने आज अनाउंस किया है कि किसी भी ड्रग पेडलर के कहने से वो लोग एक्टर या एक्ट्रेस को समन नहीं करेंगे। ये एक शॉकिंग खबर है because Sushant के केस में ऑलरेडी कुछ प्रोग्रेस नहीं हो रहा था और अभी N C B का ये कहना कि वो किसी भी एक्टर एक्ट्रेस को किसी पेडलर के कहने पे समन नहीं करेंगे बहुत चौंकाने वाली बात है, क्योंकि इससे ये लग रहा है कि N C B भी शायद इस इन्वेस्टिगेशन में थोड़ा डिले करवाना चाहती है। sara ali khan ने N C B के इंटरोगेशन के दौरान सुशांत के बारे में कुछ शॉकिंग फैक्ट्स बताए जो मैं आप लोगों से भी शेयर करने वाला हूँ। पहले सारा ने सुशांत के साथ जो रिलेशनशिप था केदारनाथ के टाइम पे हुआ था वो दो हज़ार सत्रह में, वो रिलेशनशिप सारा ने एक्सेप्ट किया। अकॉर्डिंग टू सारा दो हज़ार सत्रह में केदारनाथ के शूटिंग के टाइम पे सुशांत से वो फर्स्ट टाइम मिली और उनमें एक रिलेशन हो गया और मूवी ख़त्म होने के बाद भी उन दोनों के बीच में वो रिलेशनशिप कंटिन्यूड रहा। सारा बहुत बार सुशांत के घर जाके वहाँ पे नाइट आउट करती थी। लेकिन जो चौंकाने वाली बात है वो ये है कि सारा ने ये बोला कि सुशांत वीड लेते थे। अकॉर्डिंग टू sara, Sushant अपने घर पे वीड लेते थे, शूटिंग के बीचों बीच वो वैनिटी वैन में जाके वीड लेते थे। इनफैक्ट सारा ने सुशांत के फार्म हाउस के बारे में भी बताया और उन्होंने ये जिक्र किया कि फार्म हाउस में भी सुशांत जाके वीड लेते थे। sara ali khan ने ये भी बोला कि थाईलैंड ट्रिप जो हुई थी, जो रिया चक्रवर्ती से इंटरोगेशन के टाइम पे हम लोगों को जिसके बारे में जानकारी मिली थी, वो थाईलैंड ट्रिप में भी sara ali khan गई थी सुशांत के साथ, ये भी इन्होंने एक्सेप्ट किया। दोस्तों, मैं रिया चक्रवर्ती और sara ali khan के जो दो स्टेटमेंट्स हैं इनमें मैं बहुत सारे सिमिलैरिटीज देख रहा हूँ। नंबर वन सिमिलैरिटी ये है कि ये दोनों सुशांत को आरोपी बता रहे हैं। अकॉर्डिंग टू देम सुशांत गंजेरी थे, वो वीड लेते थे। लेकिन जब बात खुद के ऊपर आती है तब दोनों ने यही बोला कि इन्होंने कभी जिंदगी में ड्रग्स नहीं लिया। वाह। सारा ने बोला कि वो तो सिगरेट पीती है लेकिन उन्होंने कभी ड्रग्स नहीं लिया, उन्होंने कभी वीड नहीं लिया, वेयर उनके then boyfriend Sushant weed लेते थे। रिया चक्रवर्ती ने भी यही बोला कि वो पड़ोस पड़ोस के लोगों से वीड ऑर्डर करके सुशांत के लिए वो मंगवाती थी लेकिन वो खुद नहीं लेती थी। तो सारा और रिया ताई, रिया ताई तो अभी जेल में सड़ रही है, तो इन दोनों को ऐसा लगता है कि हम सबके सिर पे कुछ लिखा हुआ है। एनीवेज, अभी Deepika, सारा और श्रद्धा तीनों का मोबाइल जब्त किया गया है, तो उनके मोबाइल अभी स्कैन किए जाएंगे और उनकी फॉरेंसिक जांच होगी। इन लोगों ने जो भी व्हाट्सएप चैट्स डिलीट किए हैं सब कुछ रिट्रीव किया जाएगा फ्रॉम the servers. सारा को N C B ने करणजीत जो एक ड्रग पेडलर है उनके बारे में भी पूछा था, बट सारा ने सारे एलिगेशंस डिनाई किए और इन्होंने ये बोला कि वो करणजीत बोल के किसी को भी नहीं जानते। देखने की बात यह है कि सारा के इस इंटरोगेशन के बाद सैफ अली खान बहुत पैनिक्ड हो गए हैं और जो लीगल टीम है उनको बुलाया गया है। तो मुझे ऐसा लगता है कि दाल में कुछ ना कुछ तो काला है, क्योंकि अगर उनका गिरेबान साफ होता तो अभी उनका इतना बड़ा लीगल टीम को नहीं बुलाया जाता।
और दोस्तों, बहुत सारे अफवाहें अभी फैल रहे हैं, सारे चैनल्स बता रहे हैं कि दीपिका ने तीन बार रोया है, दीपिका ने पांच बार ऐसे करके हाथ जोड़ के सबको ग्रीट किया है। I mean what the hell is going on दोस्तों। ये सब न्यूज़ फैला के भी लोग पब्लिसिटी मांग रहे हैं। I don't get it, ऐसा क्यों होता है। देखिए, ये सब रोना धोना कुछ भी नहीं हुआ, दीपिका को कोई भी स्पेशल ट्रीटमेंट नहीं दिया गया। उन्होंने एक बार ही एक ग्रीन टी पिया था उनके पूरे इंटरोगेशन में और कुछ नहीं हुआ। ये सब बड़ा बड़ा के लोग ऐसे पब्लिसिटी के लिए फेक न्यूज़ फैला रहे हैं, तो इन सब न्यूज़ से आप लोग दूर ही रहो तो अच्छा है। एंड दीपिका ने तीन चीज़ें एक्सेप्ट की है। नंबर वन, जो चैट ग्रुप थी व्हाट्सएप की, जो चैट ग्रुप थी इनमें वो एडमिन थी, ये उन्होंने एक्सेप्ट किया। ड्रग चैट के बारे में भी इन्होंने एक्सेप्ट किया और इन्होंने ये भी एक्सेप्ट किया कि वो स्मोक करती है। लेकिन दीपिका ने भी यही बोला कि उन्होंने कभी भी ड्रग्स नहीं लिया। तो अभी अगर बात करें shraddha kapoor की, तो श्रद्धा ने ये बोला कि छिछोरे मूवी का प्रमोशन या फिर कुछ इवेंट था, वहाँ पे सब लोग वीड ले रहे थे, ड्रग्स ले रहे थे, लेकिन श्रद्धा ने नहीं लिया। तो यहाँ पे साफ हम लोग देख सकते हैं कि कोई भी एक्सेप्ट करने के लिए राज़ी नहीं है। दीपिका का जो व्हाट्सएप चैट था उसमें हम लोग साफ देख रहे थे कि दीपिका माल है क्या पूछ रही थी, लेकिन फिर भी वो लोग सब डिनाई कर रहे हैं कि वो लोग कभी भी ड्रग्स नहीं लिए। मेरे हिसाब से उनको एटलीस्ट बात थी दो हज़ार सत्रह की, तो एक बार एटलीस्ट उनको ये एक्सेप्ट करना चाहिए था कि वो लोग ऐसा करते थे, अभी नहीं करते, कुछ भी फलाना। जैसे कंगना ने बोला कि वो पहले लेती थी बट अब नहीं लेती, लेकिन ऐसे करके लोगों को गुमराह करने का कुछ पॉइंट नहीं है। हम लोग अभी अगर कुछ ऐसा स्टेटमेंट सुने जो पूरा फेक है तो जो शक है वो और भी गहरा होता जाता है। एंड ये लोग सोच रहे हैं कि ऐसा बोल के ये लोग बच जाएंगे, लेकिन नहीं बचेंगे। और दीपिका की जो मैनेजर है करिश्मा, वो तो झूठ पे झूठ बोले जा रही है। उनको जब NCB ने पहले समन किया तब वो ये बोली कि उनका तबीयत खराब है, ऐसा बोल के वो पाँच दिन तक नहीं आई। और बाद में ये पता लगा कि वो गोवा में थी, धर्मा प्रोडक्शंस की एक फिल्म शूटिंग के दौरान वो दीपिका से भी मिली थी और इन दोनों के बीच तभी सब कुछ सेटल हो गया था, बात हो चुकी थी कि क्या बोलना है, NCB को क्या बताना है, क्या नहीं बताना है, सब कुछ उन लोगों ने डिस्कस कर लिया था। और इनको ऐसा लगा कि हम लोगों को पता नहीं चलेगा। तो in short N C B is not satisfied. Deepika, Shraddha और सारा के जो बयान है उससे NCB वन परसेंट भी सेटिस्फाइड नहीं है और बहुत जल्द इन लोगों को फिर से बुलाया जाएगा। और मैं यहाँ पे और एक चीज़ कन्फर्म करना चाहता हूँ कि Karan Johar का जो वो वायरल वीडियो था जो लास्ट साल आया था, उसके बेसिस पे दीपिका को नहीं बुलाया गया। दीपिका को बुलाया गया था जो ड्रग चैट्स एक्सपोज हुई थी उनके मैनेजर करिश्मा और जया साहा के बीच, उसके बेसिस पे दीपिका को बुलाया गया था। तो बहुत सारे लोग अभी बता रहे हैं कि Karan Johar के वीडियो में जो जो लोग हैं सबको बुलाया जाएगा, फलाना फलाना, लेकिन अभी तक ऐसी कुछ भी खबर नहीं आई है। अगर कुछ भी खबर आती है मैं आप लोगों को पहुंचाता रहूंगा। और मेरे चैनल से जुड़े रहने के लिए शुक्रिया। Take care, bye.